नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत यदि किसी भी पीआईओ लोक सूचना पदाधिकारी, जन सूचना पदाधिकारी द्वारा कार्यालय बुलाकर यदि वांछित सूचना प्रदान नहीं की जाती है तो उसके खिलाफ आप धारा 18 के तहत किस प्रकार शिकायत बात दर्ज कर सकते हैं। मैंने यहाँ गृह विभाग के रतवारा ओपी प्रभारी के खिलाफ धारा अठारह एक के तहत शिकायत बात दायर किया है। विशेष बात यह है कि बहुत ऐसे लोक सूचना पदाधिकारी हैं, खासकर गृह विभाग के, पुलिस विभाग के, जो अपने मनमानी ढंग से सूचना देने का काम करते हैं या जिसमें भ्रष्टाचार हुआ है उस सूचना को दबाने का प्रयास करते हैं और आवेदक को, आरटीआई कार्यकर्ता को बार बार सूचना मांगने के कारण, भ्रष्टाचार का उजागर करने के कारण उसे गलत एफआईआर भी दर्ज कर दिया जाता है, जबकि उसकी अनेक शिकायत पर कोई कार्रवाई भी नहीं की जाती है। ऐसे ही मामला मेरे साथ भी हुआ करता था, इसलिए मैंने बिहार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष एक शिकायत बात दायर किया है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके और वे आसानी से धारा 18 के तहत अपने शिकायतवाद को सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयुक्त के नाम से दर्ज करवा सके। तो चलिए किस प्रकार करेंगे देखें। सत्यमेव जयते, सेवा में बिहार राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, सूचना आयोग पटना पंद्रह। अपने अपने राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त के समक्ष आप धारा अठारह के तहत शिकायतवाद दायर करेंगे। विषय सूचना के अधिकार अधिनियम के अनुपालन न होने हुए व्यवहार ठीक से नहीं करने पर धारा अठारह के तहत शिकायतवाद दायर करने के संबंध में। लोक सूचना पदाधिकारी जिसके विरुद्ध शिकायत है, नाम लोक सूचना पदाधिकारी रविकांत थे उस समय, पद का नाम ओपी रतवारा प्रभारी, पता ओपी रतवारा का कार्यालय, पोस्ट रतवारा आलमनगर, जिला मधेपुरा, पिन कोड इतना। जिस भी लोक सूचना पदाधिकारी की आप शिकायत करेंगे उसका पिन कोड सहित उसके कार्यालय का पता होना चाहिए। महोदय, मैंने उपरोक्त कार्यालय में सूचना के अधिकार के तहत दिनांक एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को प्रपत्र को रजिस्टर डाक द्वारा सूचना की मांग किया, लेकिन ससमय सूचना नहीं दी गई। जब मैंने दिनांक छः बारह दो हज़ार इक्कीस समय ग्यारह बज के पंद्रह मिनट ए एम को लोक सूचना पदाधिकारी सह ओ पी रतवारा प्रभारी रविकांत के मोबाइल नंबर इतना पर अपने मोबाइल नंबर इतना से संपर्क किया तो वो मुझे थाना बुला रहे थे। चूँकि मैं दिव्यांग हूँ, इस कारण मैंने दिनांक सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस समय लगभग दस बजे सुबह अपने माता पिता को लोक सूचना पदाधिकारी के कार्यालय रतवारा भेजा तो लोक सूचना पदाधिकारी के कार्यालय के अन्य कर्मचारी द्वारा भी व्यवहार ठीक से न कर वांछित सूचना भी नहीं दी। इसके बाद मैंने कई दिन वो कई बार लोक सूचना पदाधिकारी से मोबाइल पर संपर्क करने का प्रयास किया, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी ओ पी रतवारा प्रभारी द्वारा जानबूझकर कॉल रिसीव नहीं किया गया एवं मुझे और मेरे परिवार के सदस्यों को ही झूठा केस में फंसाने का प्रयास किया। ऐसी स्थिति में मैं करबद्ध प्रार्थना पूर्वक करना चाहता हूँ। पहला, लोक सूचना पदाधिकारी को वांछित सूचना प्रदान करने का निर्देश दिया जाए तथा दोषी लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ कार्रवाई करते हुए धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड लगाने की कृपा की जाए। दूसरा, सूचना के अधिकार अधिनियम का अनुपालन नहीं करने, ससमय ठीक काम नहीं करने और सूचना मांगने पर झूठा केस में फंसाने के कारण दोषी लोक सूचना पदाधिकारी कर्मचारी पर धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश भी करने की कृपा की जाए। तीसरा, धारा उन्नीस आठ बी के तहत मुझे हुई आर्थिक क्षति के लिए मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। हालांकि धारा अठारह के तहत कोई भी शुल्क बिहार राज्य में नहीं दी जाती थी, उस समय मुझे इसकी पूरी जानकारी नहीं थी, इसलिए मैंने दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर भी दिया था। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, पूरा मोबाइल नंबर, अपना पूरा पता, दिनांक, स्थान अवश्य लिख देंगे। जो भी प्रपत्र को उसे अभिप्रमाणित कर अवश्य संलग्न करेंगे, जिससे स्पष्ट हो सके कि प्रपत्र को द्वारा हम लोगों ने क्या सूचना मांगी थी और उन्होंने सूचना क्यों नहीं दी। यह प्रपत्र का था। इस प्रकार आप सेल्फ अटेस्टेड करेंगे। देखें, यह स्व भी प्रमाणित किया हुआ है और इसके साथ मैंने जो शिकायत वाद दायर किया था उस पर सुनवाई भी शुरू हो गई है, जो वाद संख्या इतना से आयोग में लंबित है और इसकी सुनवाई अगले माह होने वाली है। जय हिंद।